हेलो फ्राइनस एवन बेसिक स्टेडी में आपका स्वाव रहता है आज हम लोग बहुत ही महात पूर्ण प्रस्ण जानने वाला है जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट है इसलिए वीडियो के लाश्ट तक बने रहे हैं तेकि फ़र्ष्ट प्रस्ण है पचीस केजी चावाल का कि दिया होगा सबस पहले इस तरह का प्रस्ण जब भी पूछा जाए तो हम लोग इसको कैल्कुलेट करेंगे देखिए 25 केजी इक्वाल टू करते हैं यहां 750 रुपिया तो एक केजी का प्रस्ण कितना हो जागा 750 डिवाइड बाइ 25 इसको यहां से अगर काड़ दें तो जागा 3 मतलब 30 तो हो जागा देखिए एक केजी का दाम कितना हो गया 30 रुपिया ओके इसी पर काड़ पूछा है कि 6 केजी का चावल कमल कितना होगा तिसी परकार यहां हम लोग लिखेंगे 6 केजी का प्राइस अभराल हो जागा 30 इंटू 60 इक्वाल टू कतना हो जागा देखिए इतना आया 6 केजी पूछा है तो 6 इंटू करेंगे तो 180 आजागा ओके 180 रुपिस अगर यही रहता कुछ और पूछ देता कि 5 केजी तो 5 से इसको इंटू कर देते हैं सिमरेल लिए आपका 180 रुपिस ओके 60 नहीं है 6 है क्योंकि 6 केजी 30 इंटू 6 कि चलिए नेक्स्ट कोशन देखते हैं नेक्स्ट कोशन में है देखिए 10 केजी चावल कदाम 350 रुपिया है तो 5 केजी कदाम कितना होग इसको हम लोग उसी परकार केलकुलेट करेंगे 10 केजी इक्वल टू कर देंगे 350 रुपिया ओके तो 1 केजी कदाम कितना होगा 350 डिवाइड़ बाइ 10 ओके इसको यहां से अगर काट दें तो कितना होगा 1 केजी कदाम 300 1 केजी कदाम होगा 35 रुपिया ओके इसी परकार 5 केज का प्राइस जो होगा 35 इंटू 5 तो अबरॉल कितना हो जागा ही इसको यहां से इंटू करें देंगे तो फाइब इंटू 5 कितना हो जागा 25 के रिमें 2 5 इंटू 3 15 प्लस 217 कितना रुपया हो जागा ओके अशा करता हूं यह आप लोगो समझ में हया होगा